नमस्कार आप देख रहे हैं ग्रीन लाइन योज और मैं हूँ आपके साथ के उटेसिंग आए नज़र डालती ही खबर की ओर पिकनिक मनाने जा रहे है युवक की मौत अमर कंटक मार्क पर हुई दुर्खट नाम कोटा अमर कंटक रोड पर शिवताराई के पास तेज रफतार कार पेड़ से टकरा गई हाथ से में कार में सवार ही वक की मौके पर ही मौत हो गई और चार अने घायल हो गई इनमें से एक को अपोलो में भरती कराए गया है और बाकी का शहर के नीजी अस्पतालों में इलाज चल रहा है सभी तोरवा चेत के रहने वाले थे और पिकनिक मनाने जा रहे थे गटना कोटा थाना चेत में हुई देवरी खुर्द निवासी करण गर्ग पिता सशी गर्ग 19 वर्षे सुमवार को तोरवा चेत के ही अपने साथी निर्मलेज पांडे आकास सुकला सरोज यादो चंदन वा प्रियंक सोनी के साथ प्रियंक सोनी के साथ का नमबर CG10Z898950 से पिकनिक मनाने सिवतराई जाने निकला था इसमें निर्मलेज चला रहा था गाड़ी दोपेर करीब 12 बजे कोटा अमरकंट तक मार्क पर ग्राम सरैपाली से आगे बढ़ी पुलपार करते ही मोड पर रफ्तार अधिक होने के कारण कार अन्यंतित हो गई और सडक की नारे पेर से ठकरा गई दुर्घटना में करण की मौत हो गई और निर्मलेज घायल हो गया कार की पिछली सीट पर सवार सरोज यादो चंदन आकास सुकला भी दुर्घटना में घायल हो गया मार्क से गुजर रहे लोगों ने देखा तो कोटा थाने में फोन कर घटना की सूचना दी पुलिस 108 लेकर वहाँ पहुची तता सौवा घायलो को प्रात्मिक स्वास्ति केंदर कोटा भीजा यहां से निर्मलेज की हालत को देखते वे उससे आप पोलो राफर कर दिया गया प्रियंक को छोड़ कर बाकी यूदकों को सहर के अन्य अस्पतार में भारती करा गया प्रियंक सोनी के रिपोर्ट पर पुलिस ने कारचाला की खिलाफ धारा 304 एच दर्ज कर लिया है एसे एक ख़बर से जुड़े रहने के लिए आप देखते नहीं ग्रीन लाइन योग राची ओक्सपोर्ट पब्लिक स्कूल का ब्रांच गर्वा शहर नारायन तो दन्वा में खूला गया है प्री नर्सरी से क्लास 6 तक नावांकर प्रारम है जहां बच्चों के लिए डिजिटल वा एसे क्लास्वूम हाई के कम्प्यूटर लैब एवं बस की सुविधा उपलब है 9031474750 पर संपर करें